नमस्कार, Punyashlokahilyabai शो में हम देख रहे हैं कि देवी अहिल्या बचपन से जब से शादी करके आई है उनके जीवन में उथल पुथल मची हुई है, कभी किसी तरीके से तो कभी किसी तरीके से। और अब जब से पार्वती आई है तो मेरे ख्याल से ऐसा नहीं होगा एक भी क्षण जब देवी अहिल्या ने चैन की सांस ली हो। कभी पार्वती का दर्द देख करके तो कभी पार्वती का बर्ताव देख करके देवी अहिल्या परेशान ही रही हैं। और अब देवी अहिल्या क्या चाहती हैं? देवी अहिल्या ने देखा कि जब उनकी गोद भराई हो रही थी तो पार्वती किस तरीके से नाराज़ दिखाई दे रही थी, गुस्सा दिखाई दे रही थी, उदास दिखाई दे रही थी। इसीलिए देवी अहिल्या कहती हैं कि पति तो बांट दिया, अब संतान को भी बांटा जाए। क्यों बांटना चाहती है? सिर्फ इसलिए कि संतान को भी दो आई का प्यार मिले और साथ में पार्वती को संतान का सुख भी मिल जाए और वो देवी अहिल्या और युवराज के बीच में जो दूरियां लाना चाहती है वो काम ना करे, साथ ही खुद को उपेक्षित महसूस ना करे, उसे लगे कि देवी अहिल्या हर चीज़ तो उसके साथ बांट रही है तो वो हिस्सा है इस परिवार का और हर चीज़ पर उसका बराबर का अधिकार भी है। बात ये देवी अहिल्या युवराज से कहती है, वो कहती हैं कि वो चाहती हैं कि उनकी संतान से रूबरू करवाए पार्वती को और पार्वती को एक छोटी आई के रूप में महल में देखा जाए। देवी अहिल्या की जो संतान होने वाली है उसकी छोटी आई बने पार्वती। तो बड़ी बात यहाँ पर ये, क्या पार्वती ये बात स्वीकार कर पाएगी? क्या वो कहेगी कि हाँ मैं इसकी छोटी आई बनूंगी, हाँ मैं इसे एक आई की तरह से ही प्यार करूंगी, इस होने वाली संतान पर मेरा उतना ही अधिकार रहेगा जितना देवी अहिल्या का है। क्यों? क्योंकि संतान युवराज खंडेराव और देवी अहिल्या की है। इसलिए क्या वो कह पाएगी, क्या वो स्वीकार कर पाएगी, या इस बात पर भी कोई अलग ही ढंग से वो अपनी प्रस्तुति दिखाएगी?